इक्कीसवीं सदी के बच्चे जो कि कहीं न कहीं अवसाद में घिरे होते हैं, उसमें पढ़ाई का तनाव होता है और बहुत सारी सामाजिक ज़िम्मेदारियाँ जो होती हैं वो उनके वजह से तनाव में घिरे होते हैं। तो हमारे समाज में बहुत सारे ऐसे स्पीकर्स हैं जिनको कि लोग गुरु के नाम से जानते हैं, जो कि लोगों को मोटिवेट करते हैं कि जीवन की राह में आगे कैसे बढ़ें। उन्हीं में से एक सुनहरा नाम आता है ब्रह्म कुमारी शिवानी जी का। उन्हीं संस्था की आज यहाँ पर महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ में 11 मार्च को कार्यक्रम होने वाला है। इसके संबंध में आप देख सकते हैं कि तैयारियां काफ़ी ज़ोरों शोरों से चल रही हैं।
ब्रह्मा कुमार ओ एन उपाध्याय।
जी जी बताएं।
मुझे ब्रह्मा कुमार ओ एन उपाध्याय कहते हैं।
जी।
मैं ब्रह्मा कुमारी आश्रम से जुड़ा हुआ हूँ।
जी। सर, क्या कार्यक्रम है और इसके पीछे का उद्देश्य क्या है?
कार्यक्रम 11 मार्च को International motivational speaker Shivani दीदी आ रही हैं।
हम्म।
शाम के साढ़े छः से साढ़े आठ तक उनका, उनकी स्पीच होगी, जो समाज में खुशियाँ कैसे आएँ, कैसे जो अवसाद में बच्चे घिरे हुए हैं, अवसाद में जो लोग घिरे हुए हैं, उनको किस तरीके से उस लेवल से हम बाहर निकालें, उस अवसाद की स्थिति से बाहर निकालें, ये इनका मेन मोटो होता है, इनकी स्पीच का मेन वो होता है।
हम्म। उपाध्याय जी बताइए, जैसे कि हम आजकल देख रहे हैं कि जो भी परिवार है, चाहे नवयुवक हों, चाहे जो कि आजकल लोग बुजुर्ग भी हैं, जो तनाव होता है लोगों को कहीं ना कहीं इतना तरीके से खाया जा रहा है कि लोग कहीं ना कहीं आत्महत्या, अवसाद, डिप्रेशन में चले जाते हैं। तो जो शिवानी जी हैं, जो उनकी बातें हैं, लोगों के अंदर किस प्रकार से असर करती हैं कि लोग जो अपने पुराने जीवन में है, जो अच्छा जीवन उसके उसके माध्यम में चले आते हैं?
मुख्य वजह है भौतिकता।
जी।
भौतिकता इस कदर बढ़ रही है समाज में और देखा देखी के चक्कर में लोग अवसाद की तरफ बढ़ते चले जा रहे हैं। शिवानी जी उन चीज़ों को बताती हैं कि आप हो कौन, आप क्यों आए हो यहाँ पे, और जो चीज़ें, जिन चीज़ों के पीछे आप भाग रहे हो वो चीज़ें आपके पीछे भागेंगी। केवल आप अपने अंदर positivity लाएं।
बताइए, आपने कहा कि 11 मार्च को काफ़ी अच्छे उद्देश्य के साथ यहाँ पर जो कार्यक्रम की तैयारी हो रही है, जो हमारे दर्शक देख रहे हैं जो कि वाराणसी और अन्य क्षेत्रों से जुड़े हुए हैं, इन लोगों को क्या संदेश देना चाहेंगे? आखिरकार आप लोग आएँ और कार्यक्रम किस प्रकार से जो आएँ और अपने जीवन के लक्ष्य को सुधारें।
अब हमारा ये उद्देश्य है कि बनारस ये हमारा ब्रह्मा कुमारी आश्रम का जोन है, जोनल मुख्यालय है ये।
जी।
यहाँ पे हम इस बनारस सिटी को, चूँकि माननीय मोदी जी का भी जो है ये संसदीय क्षेत्र है, हम इस तरीके के माननीय मोदी जी ने विकास के क्षेत्र में बहुत आगे इस ज़िले को बढ़ाया, इस शहर को बढ़ाया, और हमारा उद्देश्य है कि आध्यात्म के क्षेत्र में हम इस ज़िले को माननीय मोदी जी से ही प्रेरणा लेते हुए हम बहुत आगे बढ़ाएं। भी दर्शक इसको देख रहे हों, उनसे विशेष अनुरोध है कि 11 मार्च को शिवानी दीदी के इस अभूतपूर्व कार्यक्रम को अवश्य ही देखें और अपने जीवन में एक बदलाव वो अनुभव करेंगे। इस पहले का तुलना करेंगे कि पहले वो क्या थे और बाद में फिर जब इनके स्पीच के सुनने के बाद जब वो आगे आएंगे तो उनके लाइफ में एक बदलाव आएगा। इसलिए मुझे करबद्ध प्रार्थना है सबसे कि एक बार अवश्य ही इनको सुने। इसके लिए रजिस्ट्रेशन है, एंट्री एंट्री पास हम लोग हर सेंटरों पे एंट्री पास फ्री में मिल रहा है। संपर्क करके बहनों से एंट्री पास ले लें और रजिस्ट्रेशन करा के अवश्य ही यहाँ पे आएँ।
जी शिवानी जी संस्था के एक अहम सदस्य उपाध्याय जी, जिन्होंने हमें बताया कि 11 मार्च को यहाँ पर होने वाले कार्यक्रम को लेकर क्या उद्देश्य है और तैयारियाँ तैयारियाँ किस प्रकार से चल रही हैं। ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए VC KHABAR. धन्यवाद।